यूपी की कुछ सीटों पर तना तनी से समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के खेमे में मचा हड़कम कहीं प्रत्याशी बदलने से बबार तो कहीं पर उम्मीद्वार के खिलाप जनता का संग्राम ऐसी ही एक तस्वीर यूपी के अमरोह से आई जहां कॉंग्रेस प्रत्याशी दानिश अली का मुस्लिम समाज के लोग विरोध करते नजर आए उनकी कार को घेर कर लोग हंगामा करते नजर आए विरोध का ये विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है दरसल कॉंग्रेस के उमिद्वार दानिश अली अलविदा जुमा की नमाज में शामिल होने नौगावा सादात पहुचे थे इसी दोरान वहां मौझूद मुस्लिम समुदाय के लोगों ने उने घेर लिया और उनका विरोध करने लगे इस दोरान दानिश अली कार में बैटे रहे वहां मौझूद विरोध करने वाले लोगों के मुताबिक कॉंग्रेस के दानिश अली का विरोध इसलिए हुआ क्योंकि वो बीते पांच साल अपने लोगसभा क्षेत्र से गायब रहे इसके साथ ही उन पर दिकास ना करने के भी आरोब लगाए गए हमारे सांसद जी ने पिछले पूरे पास साल में सिर्फ दो सोलर पोल लगवाए जो एक एक लाइट वाले पूरे नेवस्ति के अंदर जबके दस से बारह और हजार बोट हम इन्हों लोगों को दिये थे हमने कोई बोट ने कोई काम नहीं किया फिर इनको बोट दे क्यों हम हमने बोट दिया था अपना रहमुर्वन क्चुनने के लिए डानिस ऑली सांसद में दूसरे सांसद ने बीजे पी की तरफ से कवर सिंग तवर मैदान में है जबकि बीएसपी ने चौदरी मुजाहिद हुसैन को अपना उमिदवार बनाया है यहां दूसरे चरण में 26 सप्रेल को मददान होगा यूपी के अम्रोहा में कॉंग्रेस प्रत्याशी का विरोध हुआ तो बदायू में प्रत्याशी को लेकर समाजवादी पार्टी पर मुश्किल आन पड़ी अखलेश यादो ने बदाईउं में पहले धर्मेंद्र यादो का टिकट काट कर चाचा शिवपाल यादो को दिया लेकिन अखलेश के फैसले से उलट चाचा शिवपाल ने अपने बेटे आदित्य के लिए टिकट की मांग कर डाली इस फैसले को उन्होंने अपनी रड़नीती का हिस्सा बताया था रणीत को रणीत रहने दो हम चुनाव लड़ेंगे भी लड़ाएंगे भी इसकी चिंता मता बदायू संसदी क्षेत्र में तीसरे चरण में मदान होना है और इस सीट से समाजवादी पार्टी ने शीवपाल यादो को मैदान में उतारा है तो बीजेपी की तरफ से दुर्विजे सिंग शाक के ताल ठोक रहे हैं बदायू में साथ मई को मदान कराया जाएगा लोगसभा चुनाव में अकलेश यादो की मुश्किले कम होती नहीं दिख रही है सिर्फ बदायू ही नहीं बलकि मुरादाबाद, रामपूर, गौतम बुदनगर और मेरट में भी प्रत्याश्यों को लेकर उनकी टेंशन कम नहीं हुई है सारे दाउपेच आजमाने के बाद अकलेश यादो को आखरी मौके पर उम्मीदवार बदलने पड़ें समाजवादी पाटी ने मेरट से अतुल प्रधान का टिकट काट कर पूर्व विधायक योगेश वर्मा की पतनी सुनीता वर्मा को उम्मीदवार बनाया इससे पहले मौरादाबाद में भी ऐसा ड्रामा देखने को मिला जहां मजूदा सांसत स्टी हसन का टिकट काट कर विजनौर से आई रूची वीरा को उम्मीदवार बना दिया कुछ ऐसी ही इस्थिती गौतम बुधनगर में दिखी जहां तीन कोशिचों के बाद अकलेश यादों ने राहूल अवाना की जगे महेंदर नागर को अपना उम्मीदवार बनाया कुछ ऐसा ही महाल उत्तरप्रदेश की रामपूर सीट पर दिखा जहां अकलेश यादों बनाम आजम खान हो गया क्योंकि आजम खेमे के विरोध को दर किनार करते हुए अकलेश यादों ने मौलवी मौलाना मोहिपुला नदवी को रामपूर लोकसबा सीट से मैडान में उतारा है इस थानिय लोगों का अरोफ है कि नदवी अकलेश यादो द्वारा मैदान में उतारे गए पैराशूट उम्मी द्वारे मतलब साफ है कि लोगसवा चुनाओ के इस समर में विपक्षी पार्टियों को कई सीटों पर अपनों से ही मुकाबला करना पड़ सकता है झाल झाल